नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस खास YouTube चैनल में, जहां पर समय समय पर हम आपके लिए अनेक प्रकार के आसान से vashikaran Totke लेकर आते हैं, जिनकी मदद से आप अपने जीवन में आने वाली सभी समस्याओं जैसे प्यार से संबंधित समस्या से निजात पा सकते हैं। दोस्तों, आज जो विधि हम आपको बताने जा रहे हैं, इसमें आपको चाहिए एक शीशा, यानी कि कुछ इस तरीके का छोटा शीशा, मोली, उस व्यक्ति का फोटो जिसे आप वश में करना चाहते हैं, थोड़ा सा सिंदूर और एक दीपक। आपके लव लाइफ में अगर आपका साथी भटक गया है या फिर आपके घर वाले नहीं मान रहे हैं, तो ऐसे में इस विधि का सही से अगर आप प्रयोग करेंगे तो आप जो चाहेंगे वो होकर ही रहेगा और आपके पार्टनर सिर्फ आपके होकर रह जाएंगे। आपको बस इस विधि को एकदम सही तरीके से करना है। इसके लिए आप इस विधि को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें और इस विधि में प्रयोग किए गए मंत्र का भी सही से जाप करें। अगर आप इस विधि को सही से करेंगे तो इसका परिणाम आपको शीघ्र अतिशीघ्र देखने को मिल जाएगा। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि आपके द्वारा विधि की गई है उसमें किसी प्रकार की कोई चूक आपको मंजिल से दूर लेकर जा सकती है। तो ज़्यादा समय ना गवाते हुए अब मैं आपको इस विधि के बारे में बताती हूँ। इस विधि के लिए आपको छोटे साइज का एक शीशा लेना होगा। आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि कोई भी शीशा टूटा हुआ ना हो, यानी कि उस शीशे में कोई भी किसी भी प्रकार की समस्या ना हो। इस विधि को आप किसी भी रात्रि के टाइम पे कर सकते हैं। आपको विधि को रात्रि के 3 से 4 बजे के बीच में आपको करना है। आपको आसन लगाकर अपने सामने एक दीपक जलाकर बैठ जाना है। अब आपको शीशे और फोटो को गंगा जल से साफ करके पवित्र कर लेना है। अब आपको इस फोटो को शीशे के सामने रखना है और उसकी तस्वीर को शीशे में देखना है। फिर आपको शीशे पर सिंदूर से तिलक लगा लेना है और 13 बार एक सिद्ध किए गए मंत्र का जाप करना है। ये मंत्र जो है ध्यान से सुनिएगा। ओम वश्यम करु जीवन संगनिया यंत्र मनु स्वाहा। अब आपको मोली से इस शीशे और फोटो को बांधना है। मोली को 13 बार लपेटने के साथ साथ 13 बार ही मंत्र का जाप करना है। ये मंत्र जो आपको मैंने अभी अभी बताया है उसी मंत्र का आपको जाप करना है। अब आपको शीशे और फोटो को आसन के अंदर डाल के अपने बेड के नीचे रख देना है। सुबह के समय सूर्योदय के बाद आपको इसे किसी पार्क या वहाँ पर जहाँ पर गुलाब के पौधे हों वहाँ पर दबा देना है। जैसे जैसे गुलाब की महक उस फोटो और शीशे को महकाएगी, वैसे वैसे आपके जीवन में प्यार भी महक जाएगा। अगर आप देश विदेश में रहते और आप यहाँ पर रहकर वो विधि नहीं कर पा रहे हैं, नहीं vashikaran कर पा रहे हैं, तो आप हमसे भी संपर्क करके ये विधि करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, इस बात का आपको खास तौर पर ध्यान रखना है कि ये जो उपाय है वो बेहद ही अचूक उपाय है। तो जब भी आप ये उपाय करें तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि ये उपाय किसी गलत मंशा से ना किया गया हो और उपाय करते वक्त आपका मन साफ हो, तभी आपको इसका अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा।
दोस्तों, ये जानने के लिए कि आपकी कुंडली में जो दोष है वो सूर्य ग्रहण दोष है या फिर चंद्र ग्रहण दोष, ये जानने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे गुरुजी को कॉल कर सकते हैं। हमारे नंबर है, नंबर लगातार आपकी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, जो गुरु जी का पर्सनल नंबर है। ये उपाय करके आप अपने जीवन को और भी ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, अपने जीवन को एक बेहतर दिशा और नया मोड़ दे सकते हैं। तो समय बर्बाद ना करते हुए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें, गुरुजी से बात करें और अपनी हर समस्या का समाधान सिर्फ एक फ़ोन कॉल पर प्राप्त करें। जय माता दी।